हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, सब कुशल मंगल होंगे। तो दोस्तों, मेरे घर के सारे काम हो चुके हैं और मैं बनाने जा रही हूँ लंच। तो काम भी हो गया, नहाना धोना भी हो गया। अब बना लेती हूँ लंच। तो लंच में बना रही हूँ मटर का nimona. तो nimona तो आपने बहुत खाया होगा और इस तरह से बनाएँगे तो आप यही तरीका अपनाएँगे जो मैं बना रही हूँ। तो उसके लिए सारे सामान हैं, जैसे कि हरी मिर्ची है और ये मटर है, आलू है और लहसुन, प्याज, अदरक, ये सारी चीज़ें हैं। और कढ़ाई में मैंने तेल भी गरम करने रख दिया है। तो मटर को छील लिया है और वॉश कर लिया है और इसको ना मैं पीस लूँगी थोड़ा दरदरा सा। तो ये मिक्सी में पीस लेती हूँ मैं इसको और पीस लूँगी। तो इसके बाद इसको इस तरह से निकाल लिया है मैंने बाउल में एक और इसको मतलब निकाल लिया है। तो थोड़ी देर में इसको फ्राई भी करूँगी और सारी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। तो अब तो अब है इसमें पीस लेती हूँ प्याज, अदरक, हरी मिर्ची और ये लहसुन और ये खूब सारा इसमें हरा धनिया पत्ती डाल दिया है। तो इसी जार में मैं ये मसाले भी पीस लूँगी और थोड़ा सा पानी डाल के पीस लूँगी इनको भी। तो मटर को पीस लिया है और ये मसाले भी पीस लेती हूँ और पीस के इसको रख लूँगी अभी। और उसके पहले मतलब ये फ्राई करूँगी nimona को। ये मटर का आप देख सकते हैं, यह मैंने पीस लिए हैं मसाले, कितने ग्रीन ग्रीन लग रहे हैं ना। तो nimona हमें ग्रीन ही चाहिए। तो जो जो कढ़ाई में मैंने तेल गरम करने रख दिया था तो उसमें ये आलू मैंने कट कर लिए हैं और मतलब कट करके इनको धो के अच्छी तरह से और इनको मैं फ्राई कर लूँगी और फ्राई करके तब मैं सब्ज़ी बनाऊँगी। या तो आप देख सकते हैं आलू को मैंने फ्राई कर लिया है और ये अच्छे फ्राई हो गए हैं, यानी कि पक चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो यह मेरे सब्ज़ी में जाने वाले हैं। साइज़ किसी भी तरह का काटें, लेकिन थोड़ा पतला और ये लंबा वाला अच्छा लगता है निमोने में। तो आप देख सकते हैं, उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल बचा था यानी कि थोड़ा कम कर दिया था मैंने। और इसको मटर जो पीस ली है मैंने, इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तब तक ये कढ़ाई में से हटने ना लगे, यानी कि ये भुरभुरी सी ना लगे। और या ये मतलब थोड़ा सा अच्छा सा मतलब मीडियम गैस पर इसको हल्का सा क्रंची कर लूँगी और इसको इसको भी मैं अच्छी तरह से भून के निकाल लूँगी, आप देख सकते हैं। तो आलू भी फ्राई हो गए हैं और मटर को भी फ्राई कर लिया है मैंने, आप देख सकते हैं। तो इनको भी मैंने बॉयल में निकाल लिया है और अब कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और उसमें बना लेती हूँ मैं nimona. तो थोड़ा सा जीरा डालूँगी और थोड़ी सी हींग भी डालूँगी। तो ये निमोने की सब्ज़ी को मैं छौंका लगा देती हूँ। अब डाल देती हूँ मैं अदरक, लहसुन, प्याज और ये हरी मिर्ची, हरे धनिया पत्ती का ये मसाला।
तो ये मसाला भी मैं अच्छी तरह से इसको भून लूँगी, आप देख सकते हैं। और मसाला मेरा भुन रहा है और मसाला ना थोड़ा सा अच्छे से पक गया है, इसने ऑयल भी छोड़ दिया है। तो अब डाल देती हूँ इसमें मैं मसाले, जो सूखे मसाले होते हैं हमारे। तो आप देख सकते हैं ये वाला मसाला मैं थोड़ा थोड़ी देर तक पकाया क्योंकि अदरक लहसुन थोड़ा अच्छे से पक जाए। और हल्दी को थोड़ा सा डालना है क्योंकि यह nimona है और ये nimona में हल्दी का यूज़ कम करूँगी क्योंकि ग्रीन ग्रीन अच्छी लगती है। और डाल दिए हैं बाकी के मसाले, तो रेड मिर्ची है, धनिया पाउडर है और ये थोड़ी सी हल्दी है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा हल्का सा कलर चेंज हुआ है। और इन मसालों को भी भून लिया है मैंने। तो डाल दिए हैं टमाटर और टमाटर डाल के भी मैं अच्छी तरह से इसको भून लूँगी। थोड़ा सा नमक डाल दिया है ताकि टमाटर जल्दी से गल जाए। तो आप देख सकते हैं यह मेरे nimona की मतलब अच्छी सी रेसिपी बना रही हूँ, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ये देख सकते हैं तो मसाले मेरे ये पक चुके हैं और ये टमाटर भी थोड़े मतलब गल गए हैं, आप देख सकते हैं। तो जो मैंने मतलब मटर को फ्राई करके रखा था उसको भी डाल दिया है और थोड़ी देर इसको भी भून लूँगी मसाले के साथ। पकी हुई तो है ये, लेकिन फिर से थोड़ा सा और पका लूँगी ताकि और अच्छा टेस्ट आए। तो आप देख सकते हैं इसको भी मैंने मिला के और अच्छे से इसको भून लिया है। कढ़ाई में से ये हट रहा है मसाला, आप देख सकते हैं। और उसके बाद मैं इसमें आलू डाल दूँगी। तो दोस्तों कैसी लगेगी मेरी रेसिपी बताना मुझे कमेंट में। अच्छी लगे तो लाइक subscribe share ज़रूर करना। तो मैंने आलू को भी डाल दिया है और मिला दिया है आलू को भी। और अब इसमें मैंने थोड़ा सा आ, मतलब गर्म पानी करके रखा था, तो मैंने वो गर्म पानी का यूज़ किया है। आप ठंडा ही डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास गर्म था, मैंने वो डाल दिया है। तो और ये मैंने इसमें पानी डाल दिया है। तो nimona को ना ज़्यादा थिक नहीं रख सकते और ज़्यादा मतलब पतला भी नहीं रख सकते, तो इसको थोड़ा इस तरह से रख सकते हैं। आप देख सकते हैं जिस तरह का ये दिख रहा है। तो इसको रख दिया है मैंने पकने, और ये पक ही जाएगा थोड़ी देर में क्योंकि गर्म पानी है और ये सारे पके हुए हैं। आलू भी फ्राई हैं, मटर भी फ्राई है और ये मसाले भी मेरे पके हुए हैं। तो ये पक चुका है मेरा nimona की सब्ज़ी। तो अब डाल दी थोड़ा सा गरम मसाला, और गरम मसाला डाल के मैं इसको अच्छी तरह से चला दूँगी और थोड़ी देर फिर ढक के इसको पकने पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। आप देख सकते हैं तो nimona मेरा तैयार है और बहुत ज़्यादा यम्मी और बहुत ज़्यादा testi बना है, ये देख सकते हैं। तो इतना मतलब मुझे इसको पतला रखना है और इससे ज़्यादा गाढ़ा भी अच्छा नहीं लगेगा और इससे ज़्यादा पतला भी अच्छा नहीं लगता है। तो आप देख सकते हैं अब कलर आ गया है इसका, अब मैं ये बन गया है मेरा nimona। तो इसको मैं ढक के रख देती हूँ। तो अब बना लेती हूँ मैं चावल। तो nimona के साथ हम चावल भी खा सकते हैं और मतलब ये रोटी, नान या पराठा कुछ भी बना के खा सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा यम्मी बना है मेरा।
तो अब बना लेती हूँ मैं ये चावल यानी कि पुलाव। तो हम अपने बच्चों को चावल सादा भी दे सकते हैं और कुछ हेल्दी भी बना के खिला सकते हैं। तो पढ़ने वाले बच्चे हैं तो हेल्दी बना के खिलाऊँगी, पढ़ने वाले हों या मतलब घर में हों, थोड़ा अच्छा बच्चों के साथ मतलब हम अच्छा सा खिल बना के खिला सकते हैं। तो यह मैं हेल्दी वाला पुलाव बना रही हूँ। तो हम ऐसे भी खा सकते हैं और इसको मतलब किसी सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हैं। तो डाल दिए हैं इसमें जीरा और ये खड़े मसाले और ये मतलब काजू बादाम और चावल और एक हरी मिर्ची काटी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। ऐसे भी खा लो या फिर सब्ज़ी के साथ खा लो। तो थोड़ा सा ये नींबू है, आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा है। तो इस नींबू को भी मैंने डाल दिया है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से। और नींबू निचोड़ दिया है और सारी चीज़ें डाल दी हैं, नमक भी डाल के इसमें दो सीटी लगा दूँगी और यह मेरा राइस भी बनके हो जाएगा तैयार, यानी कि पुलाव। तो मैंने सादा चावल की जगह पुलाव भी बना दिया है बच्चों के लिए, आप देख सकते हैं। तो ये मेरा पुलाव भी रेडी हो गया है। तो कितना अच्छा लग रहा है ना, एकदम खिले खिले चावल बने हैं और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब बना लेती हूँ पराठे। तो मेरे बच्चे कह रहे थे कि पराठे ही खाने हैं, रोटी नहीं खानी है, तो पराठे सेक देती हूँ। तो एकदम हेल्थी वाला खाना हो गया है। तो यह खाना मैं बच्चों को दे दूँगी और मैं अपने लिए रोटियाँ बनाऊँगी, अपने हस्बैंड के लिए बच्चों को पराठे बना दूँगी। तो आप देख सकते हैं पराठे मेरे बन रहे हैं, सादा वाले पराठे बनाए हैं। तो दोस्तों ये है आज का हमारा खाना यानी कि लंच और यही है आज की हमारी थाली। तो आज की थाली मुझे बहुत ज़्यादा ही अच्छी लग रही है, बहुत ज़्यादा यम्मी है और इतनी ज़्यादा सुंदर भी लग रही है। आपको कैसी लग रही है बताना कमेंट में और वीडियो फुल वॉच करना दोस्तों। आ, मतलब थाली तो मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है सब्ज़ी। तो इस बार इस तरीक़ा से ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। तो दोस्तों मिलती हूँ एक अगली वीडियो में एक अगली एक नई रेसिपी के साथ। तो दोस्तों आ, बस आज का यही था। हाँ कोई ब्लॉग कोई बड़ा नहीं था। तो आज की रेसिपी बस यही है और मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।